सब्सक्राइब करें को आज देखें गें सॉटेश्ट रिमेनिंग टाइम फर्स्ट अलगॉरिधम ठीक है कि कहा था कि एसे फ्रेप्री में नों प्रेम्ट्य मोड में काम करें तो एसे फिर देखेंगे हुगा उसे का बोलेंगे सॉटेश्ट पर चेक करना हमसे कोई कम टाइमिंग का प्रोसेस तो नहीं है दी हो वो जाएगा ठीक है तो करें अब ही रहेगा आपका थाइम प्रोसेस गाइमिंग कम रहेगी वो थाइमिंग होजाएगा इसे ठीक है लेकिन आपके हर यूनिट पिछे करना होगा इतना ही प्रोसेस आ रहे हैं उसमें सबसे कम बस ताइम किसका है वही पहले सेडूल होगा मोड के हो इसका प्रेम्टिव मिन्स एक बार सेडूल होने पर गारंटी नहीं कि पूरा कम करके ही बाहर आएगा वी चेक फॉर सॉर्टेस जॉब एट एवरी यूनिट ऑफ टाइम आपको पर तेक यूनिट पे चेक करना है कि कोई सॉर्टेस जॉब तो नहीं नहीं आ गया आगया होगा तो प्रेश एडूल वह हो जाएगा ठीक है और अधि सारे प्रोसेस आपकी क्यूं में आ चुके हैं तो उसके बाद आपको चेक करने कर सकता नहीं है लेकिन जब तक सारे टास्क न आ जाएं तो तो चेक आपको करना पड़ेगा तो फिन आल प्रोसेस आराइवड नो नीट टू चेक फॉर वन इनिट अफ टाइम ठीक है जब सारे आ जाएं तो आपको बारवा चेक करने सकता नहीं होगी ठीक है कुश्चन है मोडव का प्रेम्टू है इस रटीएव से करना है आपके अपके अच्छी प्रोसेस हैं 12345 सबका अराइवल गिवहन है सबका बस्टन गिवहन है ठीक है तो डॉके देगा एंड चार्ट तो सबसे पहले जीरू पे कौन आया है पीवन आया ह अब यह मालूम करने के लिए कि कितना बचाया है अब यह प्रसके वह लिए है अब जुरूब फिर वाज क्यों लेगी आया पीवन आया जिसकी पास्ट अबतने है तो आपके मेमोरी में आपके अच्छाट में पहले पीवन जायेगा और पीवन का टास्क 7 है लेकिन फिलहा चेप करेगा कि मेरे पास कोई और नया टास्क तो नहीं आ गया जिसकी बस टाइमिंग इससे भी कम हो तो 7 था एक उनिट हो गया तो अब इसका 6 बचा तब तक आपके कि रेडी क्यू में कौँ आ चुका है कि पीटू आ चुका है जिसकी बस टाइमिंग है फाइफ है कि अब यहां पर एक 6 और एक 5 है तो कौन सेडूल होगा आपका हाइफ वाला मिंस पीटू सेडूल होगा जब पीटू सेडूल होगा तो पीवन अपना एक उनिट काम किया है कि टू भी वन यूनिट अपना वार करेगा और तुरंद चेक करेगा कोई नया टास्क तो नहीं आ गया जिसकी बस टाइमिंग हमसे भी कम हो तो पर बाहर आएगा तो इसका भी वन यूनिट काम हो चुका आपका है बचा इसका फोर था फाइफ अब जब टाइमिंग हुआ one लूट यूट T 되면 नुमरी में आ चुका हुआ है जिसकी बस टाइम इतनी है भाइन डिज्यागा एट टाइम 2 P1 की बस टाइम 6 बचा P2 का 4 है और P3 का 3 है तो किसकी बस टाइम कम है आपे है P3 की कम है तो P3 एंट्री करेगा तो P3 जाएगा मेमोरी में कितना काम करेगा अपना 1 unit ठीक है इसके बाद बाहर कवाएगा वो 3 पे ठीक है बाद का काम है 1 unit का और इसका 3 था एक हो चुगा है इसका 2 बचा है अब हमारे पास 3 पे P1 6 बचा है P2 का 4 P3 का 2 P4 का 1 तो 3 पे कौन स्टेडूल होगा P4 स्टेडूल होगा फिर बाद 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 करेगा और इसका 1 तो वर्क है यह 1 minute का ही वर्क है तो यह तो complete हो जाएगा वहीं पे P1 complete हो चुगा है 0 बचा है इसका तो P4 स्टेडूल अभी बाहर कब आया होगा 4 पे आया होगा ठीक है तो 4 पे तब तक P5 भी आ चुगा मेमोरी मेरे पास और P5 की burst timing कितनी है 2 है है ना तो अब मेरे पास टास्क है P1 है P2 है P3 मेरे प 5 है तो किसकी burst timing गर्शी arts interval है p1 की 6 है P2 का 2 है P3 का 2 है P5 का 2 है P3 और P5 दोनोंका burst timing करेगा लिकिन सबसे पहल medidas का होब मेरे पास मेरे पीम मेरे मेरे पी 3 आया था तो schedule k NET P3 होगा ठीक है तो पी 3 सेडियूल होगा और वन यूनिट अपना वर्क करेगा तो पी 3 वन यूनिट काम किया इसका कितना बचा आप वन बचा और यह बाहर कब आएगा अब 5 पर तब तक मेमोरी में P6 भी आ चुका मेरे पास अब मेरे पास P1 भी है P2 भी है P3 भी है P5 भी है P6 भी है यह पूर तो है नहीं तो अब धांदी जगा किसकी परस टाइमिंग कम है तो एक देख रहा है P3 का 1 है और एक P6 का 1 है दोनों का सेम टाइमिंग 1-1 है लेकिन पहले के कौन मेमोरी में है P3 है पहले से तो पीठी जाएगा हम फिस सगें तो पीठी जाएगा और अपना वान एमिनिट वर्क करेगा ठीक है तो यह पीठी का कांट फाइनल हो गया जीरो हो गया बाहर कब आएगा वह 6 पर अब तो मेरे पास कोई नया टास्क का आना नहीं है शारे टास्क आ चुके है आ चुके है न अब बचे कौन कौन है P1 का 6 बचा है P2 का 4 P3 P4 कंपे चुका है P5 का 2 P6 का 1 तो कम टाइमिंग इसकी है P6 की है पहले P6 जाएगा देन P5 देन P2 और देन P1 क्योंकि अब नया टास आने तो है नहीं इसलिए अब जाए बार बार नहीं करेंगे तृहिक इसके बाद 6 को ज mirac करेगा P6 P6 के बाद P5 क्योंकि टाइमिंग उसकी 2 है और P5 के बाद P2 तो की 4 है और पी 2 के बाद P1 टाइमिंग उसकी 6 है ठीक है तो यह आपका तो 6, P6 गया, तो 7 बाहर आ गया होगा यह, वान्यूट कबर करके, 1 किया होगा, P5 का 2 था, तो 2 किया होगा अपना वर्क, तो बाहर रहा होगा 9 पे, ठीक है, इसके बाद P2 कितना किया होगा, उसका 4 पे चादा 4 किया होगा अपना वो, 4, 9, 4, 13, इसके बाद P1 का 6 बचा था, अब ना वो 6 बचादा, बाहर का भाए होगा 19 पे, ठीक है, अब आपका एभी कम्प्लिट हो चुका होगा, 0, एभी 0 हो चुका होगा, एभी 0 हो चुका होगा, और एभी 0 हो चुका होगा, ठीक है, गेंट रहा हो गया, अब देखे लिए जाए से कम्प्लिशन टाइम सब का, तो P1 का कम्प्लिशन टाइम कितना निकला, 19, P1 कम्प्लिट कब होगा है, 19 पे, ठीक है, P2 का कम्प्लिट का कम्प्लिट होगा है, यहां पे, P2 कितना है, 13, P2 का 13, P3 रहां देजिए, P3, P3, P3 का 6, P3 6, P4 का, P4, P4 का 4, P5 का, P5 का, P5 का, P5 कहा है, 9, 9, P6 का, P6 का, यह कम्प्लिट 7 दो होगा है, 7, ठीक है, अब इसका निकला टाइम टाइम, तो कम्प्लिशन माइनस अलाइबर, 19 माइनस 0, क्या होगा, 19 हो जाएगा, 13 माइनस 1, 12, 6 माइनस 2, 4, 4 माइनस 3, 1, 9 माइनस 4, 5, 7 माइनस 5, 2, वेट इसका लिए, 30 माइनस BT, 30 माइनस BT, 30 माइनस BT, 27, 12, 12 माइनस 5, 7, 4 माइनस 3, 1, 1 माइनस 1, 0, 5 माइनस 2, 3, और 2 माइनस 1, 1, ठीक है, अब इसका आपो निकला दीजा, इसका लिए, 30, 30 कितने है, 19, प्लस 12, प्लस 4, प्लस 1, प्लस 5, प्लस 2, 19, 12, 5, 4, 1, 5, 2, अपन 6, वेट इसका लिए, आपा लिए, 12, प्लस 7, प्लस 1, प्लस 0, प्लस 3, प्लस 1, अपन 6, इसको कल्पलेट करेंगे, 7.5, इसको करेंगे, 4 आपा, ठीक है, ठीक है, थीए, थैंक्यू,